हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Onlineeducation में। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर प्रवीण कुमार। यदि आप Onlineeducation पर इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। आज मैं जिस विषय को लेकर आप लोगों के बीच उपस्थित हूं वो है राज्य और सरकार के बीच अंतर। क्या राज्य और सरकार के बीच कोई अंतर है? बहुत सारे विद्वान राज्य और सरकार के बीच अंतर मानते हैं। आज हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि राज्य क्या है, सरकार क्या है। सबसे पहले हम राज्य का अर्थ जानने का प्रयास करेंगे कि राज्य क्या होता है, सरकार क्या होती है, इनके बीच क्या-क्या अंतर पाया जाता है, अर्थात विद्वान किन-किन आधारों पर, किन-किन मतों पर राज्य और सरकार के बीच अंतर करते हैं। Difference between difference between state and government. आपसे फिर गुजारिश करता हूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि सभी लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचती रहे और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। जब भी कोई नया लेक्चर अपलोड होता है तो सबसे पहले आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं राज्य और सरकार में अंतर। राज्य और सरकार में अंतर करने के लिए हमें सबसे पहले राज्य जो शब्दावली है, राज्य जो टर्म है, यह क्लियर होनी चाहिए कि राज्य क्या है। उसके बाद हमें सरकार शब्दावली, गवर्नमेंट जो शब्दावली है कि सरकार क्या होती है, इसका अर्थ क्लियर होना चाहिए। उसके बाद ही हम राज्य और सरकार में अंतर निर्धारित कर सकते हैं। तो सबसे पहले राज्य और सरकार में अंतर करने के लिए सबसे पहले राज्य का अर्थ जानते हैं। मैंने अपने अंतिम लेक्चर में भी राज्य का डिटेल्ड अर्थ बताया था। राज्य और सरकार में अंतर के लिए हमें राज्य का अर्थ पता होना चाहिए। तो राज्य क्या होता है? राज्य एक ऐसा सर्वोच्च संगठन है, राज्य एक ऐसा सर्वोच्च संगठन है जो उसके अंदर विद्यमान दूसरे समुदाय और समूहों से सर्वश्रेष्ठ होता है। राज्य एक ऐसा सर्वोच्च क्या है, संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है। संगठन जो है बहुत सारे छोटे-छोटे प्रदेशों ने मिलकर एक बड़ा राज्य बनाया हो सकता है। जिस प्रकार भारत के जो है वर्तमान समय में 28 राज्यों व 9 केंद्र शासित प्रदेशों ने एक राज्य रूपी संगठन बनाया है, तो उसको राज्य का नाम दिया जाता है। या वह राज्य का संगठन किसी बड़े जो है बड़े भूभाग को छोटे-छोटे भागों में विभाजित करके जो है राज्य बनाया हो, जिसको जो है डिस्ट्रक्शन ऑफ यूनियन जो है कहते हैं। उदाहरण के लिए अमेरिका में 13 बड़ी-बड़ी कॉलोनीज थी। स्वतंत्रता के बाद उन बड़ी-बड़ी कॉलोनियों को 50 छोटे-छोटे राज्यों में बांटा गया और उन 50 छोटे-छोटे राज्यों का एक संघ बना, एक फेडरेशन बना, जिसको राज्य कहा गया। तो राज्य क्या है? राज्य वह सर्वोच्च संगठन है जो उसके अंदर, उस राज्य के अंदर जो दूसरे समुदाय और संस्थाएँ हैं उनसे उच्च है। और यह राज्य जो शब्द है इसको अंग्रेजी में state कहते हैं। और state शब्द लैटिन भाषा की जो state शब्द है वह लैटिन भाषा की स्टेटस शब्द से निकला है। और लैटिन भाषा में स्टेटस शब्द का अर्थ होता है दूसरों से सर्वश्रेष्ठ। दूसरों से सर्वश्रेष्ठ का अर्थ यहाँ पर यह है कि राज्य उसके अंदर विद्यमान दूसरे समुदायों और संस्थाओं से सर्वोच्च है। यह था राज्य का अर्थ। तो चलिए अब जानते हैं सरकार का अर्थ कि सरकार क्या होती है या what is government, सरकार क्या है। तो सरकार क्या है? सरकार किसी भी राज्य का, सरकार किसी भी राज्य का कानून बनाने का एक प्रमुख अंग होता है। किसी भी राज्य में जितने भी कानून बनाए जाते हैं वे सारे के सारे कानून सरकार द्वारा बनाए जाते हैं।
और सरकार किसी भी राज्य में प्रशासन चलाने का, एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने का मुख्य अंग होता है। कानून बनाने का भी यह मुख्य अंग होता है। किसी भी राज्य में सरकार द्वारा कानून बनाए जाते हैं और उस देश का जो प्रशासन है, उस देश का जो राजनीतिक प्रशासन है, उस देश का आर्थिक प्रशासन है। राजनीतिक प्रशासन मीन्स दूसरे देशों के साथ जो संधियाँ समझौते किए जाते हैं वो सरकार के द्वारा किए जाते हैं। सरकार के जो राजनीतिक संस्थाएं हैं, प्रधानमंत्री है, राष्ट्रपति है, उनके द्वारा दूसरे देशों के साथ समझौते किए जाते हैं। राजनीतिक प्रशासन है। देश का जो है शासन किस प्रकार चले, देश में जो है राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार हो, यह सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है। देश का आर्थिक ढांचा किस प्रकार का हो, यह सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो सरकार का शासन, यह शासन चलाने का एक मुख्य अंग है। तो सरकार का अर्थ क्या है? सरकार किसी भी राज्य का कानून बनाने का एक मुख्य अंग है, अर्थात प्रत्येक राज्य की एक सरकार होती है। भारत एक राज्य है, भारत राज्य की एक केंद्र सरकार है और जितने भी 28 राज्य है भारत में, 28 प्रदेश है, उन 28 प्रदेशों की भी अपनी अपनी प्रांतों की सरकारें हैं। केंद्र सरकार जो है केंद्र में शासन चलाने के लिए कानून बनाती है और 28 प्रदेशों के लिए भी जो है कानून बनाती है। और जो 28 प्रदेश है उनकी भी अपनी अपनी प्रदेश सरकारें हैं, तो वो प्रदेश सरकारें उन प्रदेशों का प्रशासन और उन प्रदेशों के लिए कानून बनाती है। तो सरकार क्या है? सरकार किसी भी राज्य का, चाहे वो भारत राज्य हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो जापान हो, चाहे वो फ्रांस हो, चाहे वो उन राज्यों के अंदर जो प्रदेश है, जैसे भारत है, भारत में हिमाचल है, हिमाचल प्रदेश की भी एक सरकार है, पंजाब है, हरियाणा है, इनकी सरकारें, इनकी सरकारों का मुख्य कार्य क्या है? इनका मुख्य काम है कानूनों को बनाना और वहाँ पर प्रशासनिक जो गतिविधियाँ हैं उनको निभाना और प्रशासन चलाना। तो सरकार किसी भी राज्य का शासन चलाने का एक मुख्य अंग होता है, अर्थात कोई भी राज्य सरकार के द्वारा अपने कानून बनाता है और जो है अपना प्रशासन चलाता है। अब सरकार के कितने अंग होते हैं? सरकार के तीन अंग होते हैं, Government के तीन अंग होते हैं। पहला है विधानपालिका, दूसरा है कार्यपालिका, तीसरा है न्यायपालिका। सरकार के तीन अंग होते हैं।
तीन ऑर्गन होते हैं मेन सरकार के। सबसे पहला विधानपालिका, इसको कहते हैं लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर। विधानपालिका का काम क्या है? विधानपालिका को दूसरे शब्दों में आप संसद भी कह सकते हैं। विधानपालिका का उदाहरण क्या है? संसद। संसद में कौन-कौन से सदन आते हैं? भारत में जैसे लोकसभा और राज्यसभा है। इंग्लैंड में हाउस ऑफ लॉर्ड और हाउस ऑफ कॉमन। इंग्लैंड में संसद में house of lord, house of common. इसी प्रकार अमेरिका में जो अमेरिका में जो संसद है उसको कांग्रेस कहा जाता है, house of representative and house of, आप ये कह सकते हैं विधानपालिका को संसद कहते हैं। और विधानपालिका हिमाचल प्रदेश में जो विधानपालिका है, जो लेजिस्लेचर है, उसका मुख्य काम क्या होता है? उसका मुख्य काम होता है कानून बनाना। तो विधानपालिका का काम क्या होता है? किसी भी देश में जो विधानपालिका है, किसी भी देश की संसद है, चाहे वो केंद्र में है, केंद्र में संसद है, और राज्यों में जो राज्य विधानमंडल होते हैं, उनका प्रमुख काम लॉ बनाना होता है। कोई भी कानून जो है विधानपालिका द्वारा बनाया जाता है। भारत में जब कोई कानून बनता है, सबसे पहले अगर वह कानून कोई प्रदेश सरकार बना रही है तो वह प्रदेश के राज्य विधानमंडल में प्रस्तुत होगा, विधानपालिका में प्रस्तुत होगा या विधान परिषद में प्रस्तुत होगा। यदि केंद्र सरकार कानून बना रही है, चाहे वो केंद्र के लिए हो चाहे वो राज्यों के लिए हो, तो वह कानून जो है सर्वप्रथम या तो लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, फिर लोकसभा के पास पास होने के बाद वह राज्यसभा में जाता है, राज्यसभा से पास होने के बाद वह राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए जाता है। तो विधानपालिका सरकार का पहला अंग है। दूसरा जो अंग है सरकार का वो है कार्यपालिका, इसको एग्जीक्यूटिव भी कहा जाता है। कार्यपालिका का काम क्या है? कार्यपालिका कानूनों को लागू करती है। अब कार्यपालिका किन कानूनों को लागू करेगी? कार्यपालिका उन कानूनों को लागू करेगी जो विधानपालिका द्वारा बनाए गए हैं। कार्यपालिका का अर्थ यहाँ पर क्या हुआ? कार्यपालिका का अर्थ यहाँ पर राष्ट्रपति से हुआ। कार्यपालिका का अर्थ यहाँ पर क्या हुआ? राष्ट्रपति से हुआ। संसद द्वारा जो भी कानून पास किए जाते हैं वो राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद लागू होते हैं। कार्यपालिका का अर्थ यहाँ क्या हुआ? राष्ट्रपति। कार्यपालिका का मुख्य काम है कानूनों को लागू करना। तो संसद द्वारा जो भी कानून लागू किए जाते हैं, जो भी कानून बनाए जाते हैं, वो राष्ट्रपति द्वारा लागू किए जाते हैं केंद्र में। अगर राज्यों में कोई राज्य विधानमंडल भारत में कानून बनाता है तो वो राज्यपाल की स्वीकृति से कानून बनते हैं या राज्यपाल की स्वीकृति से लागू किए जाते हैं। तो कार्यपालिका सरकार का दूसरा अंग है। तीसरा अंग जो है सरकार का किसी भी देश में, चाहे वो भारत देश हो, चाहे वो अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, जापान हो, वो है न्यायपालिका, जुडिशरी। जुडिशरी न्यायपालिका। न्यायपालिका का अर्थ यहाँ पर जो है हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय है। न्यायपालिका का कार्य क्या है? न्यायपालिका का कार्य, जो मुख्य कार्य है न्यायपालिका, वो कानूनों की व्याख्या करना है, कानूनों की इंटरप्रिटेशन करना है, या जो कानून जो है विधानपालिका द्वारा बनाए गए हैं, कार्यपालिका द्वारा लागू किए गए हैं, उन कानूनों की व्याख्या करना न्यायपालिका का मुख्य कार्य है। प्रत्येक देश की न्यायपालिका विधानपालिका तथा कार्यपालिका द्वारा लागू किए गए कानूनों की व्याख्या करती है, इंटरप्रिटेशन करती है। तो यदि कोई पूछे सरकार क्या है, सरकार के कितने अंग हैं, तो आपका साधारण उत्तर होना चाहिए कि सरकार किसी भी देश का, किसी भी राज्य का शासन चलाने का एक मुख्य अंग है। उस देश की सरकार कानून बनाती है और उस देश का राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक प्रशासन चलाती है। और सरकार के तीन अंग है, विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधानपालिका मीन्स संसद, संसद या राज्य विधानमंडल, इसका मुख्य काम है कानूनों को बनाना। विभिन्न तरह के कानून जो है बनाए जाते हैं, चाहे वो शिक्षा का अधिकार है, चाहे वो समाज के लिए कोई योजना हो, किसी भी प्रकार की योजना हो, कानून बनाना। और कार्यपालिका का काम, कार्यपालिका का अर्थ है राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का काम उन कानूनों को स्वीकृति देना है। जब कानूनों को स्वीकृति मिल जाती है, बिलों को स्वीकृति मिल जाती है, तो वे कानून बन जाते हैं और न्यायपालिका उन कानूनों के अनुसार व्याख्या करती है। तो चलिए अब हम प्रयास करते हैं यह जानने का, यह जानने का प्रयास करते हैं कि राज्य और सरकार में क्या अंतर है, राज्य और सरकार में क्या अंतर है। तो जो पहला अंतर पाया जाता है राज्य और सरकार में, वो यह है कि राज्य पूर्ण है, राज्य अपने आप में पूर्ण है, सरकार उसका एक अंग है। तो जो विद्वान यह मानते हैं कि राज्य और सरकार में अंतर है, बहुत सारे विद्वान यह मानते हैं। प्राचीन समय में अरस्तु एक राजनीतिक विद्वान था जिसको हम राजनीति विज्ञान का पितामह भी कहते हैं। अरस्तु के अनुसार संविधान राज्य और सरकार में कोई अंतर नहीं था, लेकिन बहुत सारे विद्वान राज्य और सरकार में अंतर मानते हैं। तो पहला अंतर का आधार क्या मानते हैं ये विद्वान? पहला जो अंतर का आधार मानते हैं ये विद्वान वो है राज्य पूर्ण है, राज्य पूर्ण है, सरकार उसका एक अंग है, सरकार उसका एक ऑर्गन है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि जो है सरकार पूर्ण है, राज्य उसका एक अंग है। सरकार और राज्य में जो पहला प्रमुख अंतर है वो यह है कि राज्य पूर्ण है, अर्थात राज्य के चार तत्व है। राज्य के चार तत्व कौन कौन से हैं? पहला जनसंख्या, दूसरा निश्चित भूमि, तीसरा सरकार और चौथा प्रभुसत्ता है। तो राज्य पूर्ण किस अर्थ में है? राज्य पूर्ण है मीन्स राज्य के चार जो आवश्यक तत्व है उनमें सरकार भी एक मुख्य तत्व है, अर्थात राज्य के निर्माण के लिए सरकार भी एक तत्व के रूप में होता है। राज्य के अस्तित्व में ही सरकार का अस्तित्व है। राज्य पूर्ण है क्योंकि राज्य के राज्य में जो है सरकार नामक तत्व भी होता है, इसलिए राज्य अपने आप में पूर्ण होता है, बल्कि सरकार जो है राज्य का एक भाग है जो राज्य के निर्माण के लिए आवश्यक होती है, ना कि सरकार के निर्माण के लिए राज्य का जो है होना आवश्यक है। तो सर राज्य का अस्तित्व में ही सरकार का अस्तित्व है। कहने का अर्थ यह है कि यदि कोई राज्य है तो उस राज्य में सरकार होगी। तो राज्य पूर्ण है और सरकार उसका एक अंग है। यह पहला अंतर विद्वान मानते हैं सरकार और राज्य में। जो दूसरा अंतर है राज्य और सरकार के बीच का वो है राज्य के लिए निश्चित भूमि अनिवार्य है, सरकार के लिए नहीं। दूसरा अंतर जो विद्वान मानते हैं सरकार और राज्य में वह यह है कि राज्य के लिए एक निश्चित भूमि का होना अनिवार्य है। यह एक निश्चित अनिवार्य शर्त है कि अगर किसी प्रदेश पर रह रहे लोगों को अपने आप को राज्य बनाना है तो उनके पास एक निश्चित भूमि होनी चाहिए। तो निश्चित भूमि राज्य का एक आवश्यक तत्व है जिसके बिना राज्य की स्थापना की कल्पना भी नहीं की जा सकती, जिसके बिना राज्य की स्थापना असंभव है। निश्चित भूमि के बिना राज्य की स्थापना इम्पॉसिबल है, असंभव है। लेकिन सरकार के लिए किसी निश्चित भूमि की आवश्यकता नहीं होती, सरकार के लिए किसी निश्चित भूमि की आवश्यकता नहीं होती है, यह विद्वान मानते हैं। यह दूसरा अंतर है राज्य और सरकार में।
तीसरा जो प्रमुख अंतर है राज्य और सरकार में वो ये है, राज्य स्थायी है, राज्य परमानेंट है और सरकार अस्थायी है, सरकार टेम्परेरी है। राज्य स्थायी है और सरकार जो है टेम्परेरी है, अस्थायी है। इसका अर्थ क्या हुआ? राज्य स्थायी है और सरकार अस्थायी है। विद्वान यह मानते हैं कि राज्य एक स्थायी संगठन है, राज्य एक परमानेंट संगठन है। उदाहरण के लिए भारत एक राज्य है, तो यह परमानेंट है, यह स्थायी है। जब तक भारत के पास प्रभुसत्ता है, जब तक भारत के पास प्रभुसत्ता है, जनसंख्या है, निश्चित भूभाग है, उस भूभाग पर रह रहे लोगों की सरकार है, उनकी प्रभुसत्ता है, तो भारत परमानेंट है। जब तक उससे उसकी प्रभुसत्ता नहीं छीनी जाती, सोवरेनिटी नहीं छीनी जाती, तब तक भारत भारत है। अगर भारत से उसकी आंतरिक और बाहरी प्रभुसत्ता छीन ली जाती है, वह किसी के अधीन आ जाता है, तो तब वह भारत राज्य नहीं कहलाएगा। तो राज्य जो है परमानेंट है, राज्य को कोई समाप्त नहीं कर सकता। और राज्य की जो स्थिरता है, राज्य की स्थिरता है, यह शीघ्रता से समाप्त नहीं होती। अर्थात राज्य की जो जो परमानेंसी है, राज्य अपने आप को जब स्थापित करता है तो उसको आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। जबकि सरकार अस्थाई है। सरकार अस्थाई है, टेम्पररी है, इसका अर्थ क्या है? प्रत्येक राज्य में, चाहे वो भारत हो, चाहे वो अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, जापान हो, फ्रांस हो, जितने भी लोकतांत्रिक देश है, चाहे अधिनायकवादी देश है, उनमें सरकारें अस्थाई होती है, अर्थात सरकारों का कार्यकाल निश्चित होता है। भारत में सरकार पाँच वर्ष के लिए चुनी जाती है और पाँच वर्ष के बाद फिर से जो है चुनाव होते हैं और नई सरकार का जो है चुनाव किया जाता है। तो इस संदर्भ में सरकार अस्थाई है, सरकार टेम्परेरी है, क्योंकि सरकार का कार्यकाल निश्चित किया गया है कि इतने वर्ष सरकार कार्य करेगी। लेकिन राज्य हमेशा से रहेगा, सरकारें आती जाती रहेगी और राज्य हमेशा परमानेंट रहेगा, लेकिन उस राज्य में सरकारें बदलती रहेगी। राज्य कभी भंग नहीं होता, राज्य जो है कभी डिसॉल्व नहीं होता, सरकारें भंग होती रहती है, अर्थात सरकारें आती जाती रहती है। वर्तमान भारत में इतने सालों तक जब से हम आज़ाद हुए हैं तब से लेकर आज तक बहुत सारी सरकारें जो है सत्ता में आई और गई है। तो यह अंतर माना जाता है कि राज्य जो है परमानेंट है, राज्य स्थायी है और सरकार अस्थायी है। जो अंतिम अंतर माना जाता है राज्य और सरकार में वो है राज्य में संपूर्ण जनसंख्या शामिल है, राज्य में संपूर्ण जनसंख्या शामिल है और सरकार में नहीं। यह भी विद्वान एक अंतर मानते हैं कि राज्य में उस देश की संपूर्ण सारी की सारी जनसंख्या शामिल है, जबकि सरकार में नहीं। राज्य और सरकार में यह एक मुख्य अंतर विद्वान करते हैं कि राज्य संपूर्ण है, अर्थात राज्य में संपूर्ण जनसंख्या शामिल होती है। उदाहरण के लिए भारत में जो 125 से अधिक करोड़ जनसंख्या है वर्तमान समय में, 125 और करोड़ जनसंख्या है भारत की, तो भारत राज्य में 125 के 25 करोड़ लोग जो है शामिल है भारत देश में। चीन की जनसंख्या 135 करोड़ से अधिक है, तो चीन देश में, चीन राज्य में वह 135 की 35 करोड़ जनसंख्या, संपूर्ण जनसंख्या जो है उसमें शामिल है। अमेरिका में भी उस देश की जो है संपूर्ण जनसंख्या शामिल है, चाहे वो फ्रांस हो, तो राज्य में उस देश की संपूर्ण जनसंख्या शामिल होती है, जबकि सरकार में कुछ एक चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं। सरकार में जो है, सरकार में संपूर्ण जनसंख्या क्यों नहीं होती? क्योंकि सरकार में कुछ एक जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि, चाहे वो एमएलए हो, चाहे वो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हो, चाहे वो विधायक हो। एमएलए को क्या कहा जाता है? विधायक, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। विधायक जो है प्रदेश की जो राज्य विधानमंडल है उसमें होते हैं, और एमपी हो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, संसद के सदस्य हैं। तो सरकार में सरकार में लोकसभा के चुने हुए सदस्य होते हैं, राज्यसभा के चुने हुए सदस्य होते हैं, राज्य विधानमंडलों के चुने हुए सदस्य हो सकते हैं, प्रधानमंत्री हो सकता है, राष्ट्रपति हो सकता है। तो सरकार में कुछ एक चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं जिनकी जनसंख्या निश्चित है। जैसे हिमाचल की सरकार है, हिमाचल का राज्य विधानमंडल है, हिमाचल में विधानसभा की अठासठ सीटें हैं, अठासठ जो एमएलए हिमाचल से चुने जाते हैं राज्य विधानमंडल के लिए हिमाचल में। तो हिमाचल में जो है संपूर्ण जनसंख्या शामिल है। हिमाचल यद्यपि राजनीति विज्ञान की दृष्टि से एक राज्य नहीं है। भारत का उदाहरण लेते हैं, भारत राज्य के रूप में संपूर्ण जनसंख्या भारत के राज्य में शामिल है और भारत की जो सरकार है उस सरकार में कुछ एक चुने हुए प्रतिनिधि है, अर्थात लोकसभा में 545 सीटें वर्तमान में हैं, पाँच सौ बावन अधिक सीटें हो सकती हैं। लोकसभा और राज्यसभा को मिलाकर सरकार का निर्माण हुआ है। तो राज्य में संपूर्ण जनसंख्या शामिल है, सरकार में नहीं, क्योंकि सरकार में लोगों द्वारा अपने चुने हुए प्रतिनिधियों को भेजा जाता है ताकि सरकार उन लोगों की इच्छाओं के अनुसार कानून कर सके या कानून बना सके। तो ये था राज्य और सरकार के बीच का अंतर। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको इस तरह की और लेक्चर अगर आपको चाहिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you.